आपके बस Realme P2 Pro Series का कोई भी फोन है, तो यहाँ पर factory data reset कैसे कर सकते हैं, यानि कि phone delete कैसे कर सकते हैं, तो इसके लिए आप जाएंगे setting पे, इस step से option आएगा, scroll कर लेंगे, आपको यहाँ पे additional setting के option पे click करना है, और यहाँ पे scroll करना है, backup and reset के option पे click करना है, reset phone पे जाएंगे, इसके बाद यहाँ पे erase all data का option है, click कर लेंगे, जो भी आपके phone का lock है, वो enter कर लेना है आपको, और यहाँ पे erase all data पे click कर लेना है, तो finally एक वर आप reset, इस पे click कर लेंगे ना, और जैसे छोड़ेंगे phone आपका delete हो जाएगा, मतलब switch off होगे, on होगा, बस आपको wait कर लेंगे 5-10 मिनट का, आपके phone में 30% से उपर का charge होना चाहिए, otherwise phone में time लगेगा तो phone कही switch off ना रह जाए, इसलिए sufficient charge रखेंगे, तो फिलाल के लिए मैंने back कर दिया है, cancel, आप delete कर देंगे, तो आपका पूरा phone delete हो जाएगा, और इसके बाद setup करने का option आएगा, on होगा, तो आपने आप setup कर लेंगे, जो भी आपको करता है, लेकिन कोई भी button आपको नहीं छेड़ना है, on होने तक, ठीक है, मिलते हैं next video में, तब तक के लिए नमश्कार,